हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Rajestudy में। आज हम लोग अर्थशास्त्र स्टार्ट करने वाले हैं। मतलब इसमें दो दो अध्याय तक हो चुका है और थर्ड अध्याय देखने वाले हैं, क्योंकि मेरा इतिहास का जितना भी लॉन्ग क्वेश्चन है सारा हमने देख चुके हैं और इतिहास लगभग और लॉन्ग क्वेश्चन के व्यू से सारा ख़त्म हो चुका है और सिर्फ उसका ऑब्जेक्टिव बाकी है, वो भी हम ऑब्जेक्टिव भी आपको करवा देंगे। तो आज चलिए देखते हैं हम लोग अर्थशास्त्र का नया टॉपिक, मुद्रा बचत एवं साख। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसे मतलब बहुत बार एक न एक क्वेश्चन आता ही है, सब बार मतलब एक न एक क्वेश्चन जरूर आता है, चाहे वस्तु विनिमय प्रणाली हो, चाहे मुद्रा प्रणाली से हो, चाहे एटीएम से हो, और भी मतलब और भी इसमें क्वेश्चन है, पाँच छः क्वेश्चन है और उसमें से एक न एक आपको मिलेगा ही मिलेगा किसी भी बोर्ड एग्जाम में। तो इसे आप अच्छे मतलब ध्यान में लेके कंसिस्टेंटली पढ़िएगा और अच्छा से इसके नोट्स बनाइएगा ताकि आपको अच्छा से कवर अप है और एग्जाम में आप मिस करके ना आए। यदि पूछा जाए तो अच्छा से आप कवर अप लिख करके ही आए। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा ताकि हम आपको बोर्ड का प्रिपरेशन अच्छा से कराते रहें। तो चलिए मेरा इस टॉपिक का फर्स्ट क्वेश्चन है वस्तु विनिमय प्रणाली। पहले हम वस्तु विनिमय प्रणाली के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद मुद्रा के बारे में, मुद्रा प्रणाली के बारे में जानेंगे, उसके बाद मुद्रा के विकास कैसे हुआ, एटीएम कैसे आया, क्रेडिट कार्ड कैसे आया, ये सब होता क्या, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। पहले हम लोग वस्तु विनिमय प्रणाली जानते हैं। ये बहुत पुराने समय मतलब पहले समय में यही चलता था, वस्तु विनिमय प्रणाली ही चलता था। तो देखते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली होता क्या है। वस्तु विनिमय प्रणाली का मतलब क्या होता है? विनिमय मतलब होता है लेन देन, और वस्तु का वस्तु तो लिखा ही है, मतलब क्या, वस्तु का लेन देन ही क्या कहलाता है, वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाता है। तो चलिए टू द पॉइंट चलते हैं। वस्तु विनिमय प्रणाली उस प्रणाली को कहा जाता है जिससे एक वस्तु के बदले दूसरे वस्तु का आदान प्रदान किया जाता है। जैसे हमको अभी मतलब गेहूं का ज़रूरत है और मेरे पास धान है और दूसरा से हमको मतलब गेहूं लेना है, तो क्या करेंगे, हम उसको धान देंगे, उसके बदले में वो हमको क्या देगा, गेहूं देगा। तो यही क्या होता है वस्तु विनिमय प्रणाली, मतलब एक वस्तु के बदले में हम क्या लिए, दूसरे वस्तु लिए। पहले के समय में मुद्रा का विकास नहीं हुआ था, मुद्रा प्रचलन में नहीं था, तो वस्तु के वस्तु से ही लेन देन होता। आज ना हम कोई चीज़ लेना होता है तो पैसा लेके जाते हैं और जो मूल्य रहता है उस पर हमें मिल जाता है। लेकिन पहले के समय में ऐसा नहीं होता था, क्योंकि मुद्रा का प्रचलन ही नहीं था, मुद्रा का विकास ही नहीं हुआ था, तो किसी वस्तु का दूसरे वस्तु से ही लेन देन होता था। मतलब हमको ये वस्तु लेना है तो उसको उसके बदले में हम दूसरा वस्तु देते थे, तो हमें वो वस्तु प्राप्त होता था जिसे हमें ज़रूरत होती थी।
या दूसरे शब्दों में हम इसे क्या कर सकते हैं, या स्टैंडर्ड वर्ड में लिखें, किसी एक वस्तु का दूसरे वस्तु के साथ बिना मुद्रा के प्रत्यक्ष रूप, मतलब वहाँ पे मुद्रा का कोई भी लेन देन नहीं होगा, मुद्रा वहाँ पे प्रत्यक्ष रूप पे मतलब अवेलेबल नहीं रहेगा, मतलब डायरेक्टली मुद्रा वहाँ पे नहीं रहेगा। बिना मुद्रा के प्रत्यक्ष रूप से लेन देन वस्तु विनिमय प्रणाली ही कहलाता है। मतलब एक वस्तु का दूसरे वस्तु के साथ बिना मुद्रा के लेन देन क्या कहलाएगा, वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाएगा। अभी भी हम यदि किसी वस्तु का दूसरे वस्तु का लेन देन करेंगे तो वह क्या कहलाएगा, वस्तु विनिमय प्रणाली ही कहलाएगा। यदि उसमें हम मुद्रा का ए, मतलब प्रत्यक्ष रूप से लेन देन न करें तो। उसके बाद क्या है, यह प्रथा तब प्रचलन प्रचलित थी जब मुद्रा का विकास नहीं हुआ था। मतलब जब मुद्रा का विकास नहीं हुआ था तब यह प्रथा प्रचलन में थी। मतलब इसी तरह से वस्तु का लेन देन किया जाता था, जिस वस्तु का जरूरत होता था उसके बदले में हम दूसरा वस्तु देते थे। तो चलिए हम लोग अब नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, क्योंकि छोटा-छोटा दो नंबरिया क्वेश्चन सब है तो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, तो उसके बाद मेरे पास और टाइम रहेगा तो मतलब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन देखेंगे। और यदि आप चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। मौद्रिक प्रणाली क्या है, मतलब मुद्रा प्रणाली क्या है। वस्तु विनिमय प्रणाली तो देख लिया, अब मुद्रा प्रणाली हम देखते हैं, मुद्रा प्रणाली क्या होता है। तो ये भी उसी से रिलेटेड है और वो जान गए तो ये जानना बहुत भारी नहीं है, बहुत ही इजी है। किसी वस्तु विनिमय प्रणाली में कभी-कभी अनेक कठिनाइयाँ उपस्थित हो जाया करती थी। मतलब वस्तु विनिमय प्रणाली में कभी-कभी बहुत सारी कठिनाइयाँ आ जाती थी और होगी भी। यदि हमको धान के बदले गेहूँ लेना है तो धान की कीमत और गेहूँ की कीमत अलग-अलग मानी जाएगी, अलग-अलग रखा जाएगा, मतलब मूल्य उसका अलग-अलग ध्यान में काउंट किया जाएगा। तो उस ढंग से वहाँ पे मतलब दिक्कतें आती थी कि हम कितना धान देंगे तो कितना हमें मतलब वो गेहूँ मिलेगा, या इसके बदले में हम कितना गेहूँ देंगे तो उसके बदले में हमें मतलब सरसों मिलेगा या कोई अन्य प्याज मिलेगा, या आलू, कितना प्याज के बदले में कितना लहसुन मिलेगा या आलू मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें दिखते रहती थी और, और इससे भी बड़ा दिखते रहते थे। उसे हम बाज़ार में ले जाने में भी कठिनाइयाँ होती थी। यदि हमें धान ले जाना है, गेहूँ ले जाना है, यदि ज़्यादा मूल्यवान चीज़ खरीदना है, ज़्यादा चीज़ें खरीदनी है तो हम बहुत सारी चीज़ें ले जाने पड़ेगी, मतलब बहुत मतलब जो भी वस्तु ले जाएंगे अधिक मात्रा में ले जाना पड़ेगा, तो उसे ले जाने में भी हमें कठिनाइयाँ होती थी। और लेकिन आज के समय में क्या है, मुद्रा का विकास हुआ है, पॉकेट में धड़ाक से दो हज़ारिया का नोट रखते हैं, चल देते हैं, जो खरीदना है खरीद के आ जाते हैं। लेकिन पहले तो ऐसा होता नहीं था। और अभी हमें तो अभी बहुत सारी सुविधा हो चुकी है, तो वही हम लोग देखने वाले हैं कि मुद्रा का प्रचलन। तो इसी प्रकार क्या हुआ था, विकास हुआ था, प्रचलन में आया था कि नई वस्तु में कठिनाइयाँ हो रही है तो इसी चीज़ को मुद्रा नाम के वस्तु के ही विकास किया जाए।
वस्तु विनिमय प्रणाली में कभी कभी अनेक कठिनाइयाँ उपस्थित होती थी, फलस्वरूप मुद्रा का विकास हुआ। इसी कारण से क्या हुआ, मुद्रा का विकास हुआ, प्रचलन में आया। अनेक अनेक शताब्दी में मतलब अनेक अनेक मुद्रा का विकास हुआ है। अब लोग अपनी उत्पादित वस्तु बाजार में बेचकर मुद्रा प्राप्त करने लगे। मतलब जो भी उत्पादन करते थे वो वस्तु बाजार में बेचते थे, उसके बदले में क्या प्राप्त करने लगे थे, मुद्रा प्राप्त करने लगे। और मुद्रा प्राप्ति के बाद वे उस वस्तु से अपनी आवश्यकता की वस्तु खरीदने लगे। अब जो वस्तु मेरे पास है उसे बेच के हम मुद्रा प्राप्त किए, अब हमें जो वस्तु की आवश्यकता है उस मुद्रा से हम वो वस्तु आसानी से खरीद सकते थे और इसे एग्जैक्ट मूल्य का भी पता चल पाता था, बेईमानी शैतानी भी नहीं होती थी। इस प्रकार मुद्रा से खरीद बिक्री को मुद्रा प्रणाली कहते हैं। मतलब मुद्रा से पैसा से हम रुपया पैसा से जो किसी वस्तु को खरीदते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, मौद्रिक प्रणाली कहते हैं। यदि वस्तु को वस्तु से लेन देन करते हैं तो वह क्या कहलाता है, वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाता है। तो दोनों हम देख चुके हैं, वस्तु विनिमय प्रणाली और मुद्रा प्रणाली। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एटीएम के बारे में हम लोग जानेंगे। तो आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you for watching और यदि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank.